नमस्ते सभी भाई बैनों को नमस्ते परणाम आज मैं आपको थोड़ा बहुत बताने जा रहा हूं एकुप्रेशर कैसा भी भेंकर दर्ध हो शरीर में एकुप्रेशर से अपन 99.99% लाब पा सकते हैं कभी कभी तो लोग आते अपने पास हाथ ही नहीं इलता है तो थोड़ी देर में उनका हाथ क्या गर्दन गर्दन पुरा शरीर हिनले लग जाता है इतना जबर्दस्त है कैसा भी टेटा मेटा शरीर हो आज भी थोड़ा बहुत एकुप्रेशर का नोलेज रखके कहीं भी खबी भी किसी की भी सेवा कर सकते हो आपको चे सीर में दर्दों चे आपको बताता जा रहा है कि अपनी पांच अंगुल्यां इन्हें सबसे ज्याजा मेटोपूर है कि आपने दो मिनटी किसी भी बिमारी आपको बताता जा रहों थोड़ा तोड़ा आप शीक ना यह उटा है कैसा भी सिर में दर्दों यहाँ दबाने से सीर दर्द गारंटी ह ठीक हो जाता है दो मिनट में यह अंगु ठीक हो टोप से दबा दो ऐसे दो मिनट में कैसा भी शीर दर्डो ठीक हो जाता है तू रंत आराम खाली पेर दबाओ तो सबसे अच्छा है इसके बाद यह साइनस की यह सारे पॉइंट हैं यह साइनस के लिए यह उपर वाले टोप साइनस के लिए नाक बेता हो सर्दी ओ는데 हमدव खासी जुकाम साइनस तो साइनस के लिए शिर में दर्डों तो यह दबा देना इस चेंप ब्र hello बरेन की सारी दूर बलता ही दूर होती है उसके बाद यह नीचे आते हैं यह point है यह है आंखों के लिए यहां दिरे दिरे दबाने से आखों की जोती बढ़ती है कई बार तो देखा कि बच्चों की एक पुतली इदर जाती है कि इदर जाती है ऐसे दबाने मातर से दोनों आखों की पुतलियां सामने हो जाती है बहुत जबर्दस पॉइंट है यहां कानों के लिए कान से म समंदी विकार दूर होते हैं सर्दी खासी तमा कैसे भी बिमारी हो उसके बाद यहां नीचे आते हैं हाट के लिए कि कई बार तो हाट के अवरोध में खुल जाते हैं यहां दबाने से बहुत जबर्दस पॉइंट है यह हाट के लिए उसके बाद इसके नीचे यहां diabetes के लिए दिरे दिरे प्रेस करना रोज सुबह सुबह 30 सेकेंड से 2 मिनर तक रोज कर सकते हैं इसके बाद यह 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 आतों के लिए यह इदर यह आतों के लिए दबाना इसे आतों की बिमारिया दूर होंगी उसके बाद यह इदर थाइरोड के लिए उबरावा भाग है यह दबाने से थाइरोड अच्छी होती है यह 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 थाइरोड के लिए बाद में यह जो अंगुली मोड़ती है लगती है यह यह किड़ने के लिए पोइंट है यह यह अंगुटे के नीचे दोना हाथों में यह किडने के लिए यहां दबाने से किडने अच्छी होती है, किडने का क्लिटीने लिवन अच्छा होना ची है, अाधा से तेरड फिर हम आपको विच्तार से बताइएंगे, फिर यह मुत्रसमंदी बीमारी के लिए, किसी को بहो, यहां से दबा लो बीचमेंसे, यहां तख दबादो उसके बार यहां के लिए इतना जबर्दशन से गर्दन कैसी भी जहाम ओ TOM ठीक हो जाती है कंदे के लिए किसी का हात नहीं उटर उपर उपर कंदे में बहुत ज्यादा पोईंट है किसी की बीपी लो हो जाए उसको हाई करने के लिए ये बड़ी वाली अंगुली दबा देना किसी की लो हो उसको हाई करने के लिए दबाने किसी के हाई हो दो मिनटी है शेकिंड इसलिए तो कहते मगनी पर अंगुटी पहना दो आजकल साधी होने पर लोगों को बीपी हो जाती है यानि बीबी और बीपी का दोनों का थोड़ा थोड़ा चक्कर होता है यहां से दबादो यह तोड़ा विनोद में यहां से दबाने से ठीक हो जाती है कैसी भी बीपी की प्रोब्लम हो यहां दबाने से बाद में किसी कैसी भी कमर की प्रोब्लम हो गुटने कि थे इसको दबा दो शरीर टेटा में ड़्टा हो यहां से पूरिय अंगुली को दबा दो यह पहन लेकि ऐसे कर दो कैसा भी शरीर में दर्दो तू रंद आरा मिल जाता है तू रर आगे बहुत सारे पोइंट है छोटे बचे पेसाब करते हों यहां से दबा दो विस्तर में पेसाब करना पहले दिन बंद कर देते हैं दो खजुर किला देना रात को और यहां से दबा देना विस्तर में दो बचे पेसाब करते हैं उनका पेसाब करना पहले दिन बंद हो जाता है और उसके बाद देखो यह इदर यह प्रोस्टेट के लि इसलिए तो माता बने कंगन बेंदी उनको कोई रोग ना हो फिर पिछे यह पिछे यहां कमर के लिए यहां दबाने से कमर अच्छी हो जाती है यहां से फिर यहां अंदर के और दबाते हैं इसका और इसका दोनों का मिलता है यहां दबाते हैं तो यहां से सीर दर्द ठीक होत बहुत अबर्दस पॉइंट है और राइट एंड में यहां लिवर के लिए किसी का भी लिवर कड़बर हो गया हो यहां दबाओ लिवर अच्छा हो जाएगा बहुत अच्छे पॉइंट है शुबह शुबह रोज दबाना और कम से कम एक शेर जरूर करना आगे सब लोगों को सिर्मेदर दो यहां साइड से ऐसे ऐसे दबा सकते हैं बाद में किसी को प्रोस्टेट की बीमारी हो यह तो कान में उभरावा भाग इसको ऐसे दबा के उठक बटक निकाल दो एक दो इससे एक ठीक हो जाता है मेरे भाई-बैन आभी एक उप्रेसर सीको और कम से कम एक शेर तो जरूर बनता है सबका धन्यवाद रोज दो मिनट से पांच मिनट दबा लो फिर मैं लेक्याओंगा आपको लिए हाथों के लिए पोट बताए अब आपको पैरों के लिए घुटने के लिए कितनी भी बहेंकर बीमारी हो एक उप्रेसर से आप आश्च्रे जनक लाब हो हो कैसे गया धन्यवाई